जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। कल भारतीय राजनीति में एक ऐसी बड़ी खबर निकलकर सामने आई जिससे कि एक झटके में विपक्ष के ऊपर एक सवालिया निशान लग गया। congress की राजनीति शुरू से ही, या यूं कहें जब से सोनिया गांधी सक्रिय राजनीति से अलग हुई हैं, तब से congress का पूरा का पूरा केंद्र सिर्फ और सिर्फ Rahul Gandhi के ऊपर था। ऐसे में एक बड़ा तबका इस बारे में बार बार सवाल उठाता था कि Rahul Gandhi तो कोई चुनाव जितवा ही नहीं पा रहे हैं। ऐसे में कल देर शाम को खबर निकलकर सामने आई कि उनकी संसद की सदस्यता जो है वो सूरत केस में मिली उनकी सज़ा के बाद रद्द कर दी गई। ऐसे में दो साल की उनकी सज़ा के बाद में छः साल की सदस्यता रद्द किए जाने का मतलब ये है कि अब Rahul Gandhi आठ साल तक चुनाव नहीं लड़ सकेंगे यदि उनकी सज़ा बरकरार रखी जाती है ऊपरी कोर्ट के द्वारा। तो अब ऐसे में भारत का जो Left Liberal गिरोह है उनको काफ़ी बुरा लगा। ऑब्वियस सी बात है, उनकी उम्मीद Rahul Gandhi से ही जुड़ी हुई थी और Rahul Gandhi के साथ इस तरह से सदस्यता चले जाने से उनको एक बहुत बड़ा झटका लगा है। राजनीतिक दुनिया में कल एक ऐसी खबर सामने आई जिसने कि वाकई में सभी को चौंका दिया। हालांकि ऐसा अंदाजा लगाया जा रहा था कि Rahul Gandhi की सदस्यता जा सकती है और इस खबर पर दोपहर होते होते मोहर भी लग गई थी। congress के पूर्व अध्यक्ष Rahul Gandhi की सदस्यता आज से करीब दो साल के लिए खत्म हो गई। Rahul Gandhi केरल के वायनाड से सांसद थे, लेकिन इस शुक्रवार यानी कि कल से उनको लोकसभा की सदस्यता के लिए अयोग्य घोषित कर दिया गया। आपको बता दें कि बीते दिन गुरुवार को सूरत की अदालत ने Rahul Gandhi को दो साल, आ, मतलब कि 2019 के एक आपराधिक मामले में सजा दी थी। इसके लिए उनको अब जेल की सजा भी हो गई। हालांकि उन्हें फौरन ही जमानत भी मिल गई और वो जेल जाने से बच गए, लेकिन वो अपनी सदस्यता नहीं बचा सके। वहीं swara bhaskar, जो कि बॉलीवुड एक्ट्रेस हैं और फिल्मों से ज़्यादा पर्सनल लाइफ को लेकर चर्चा में रहती हैं, वो देश के लगभग हर एक मुद्दे के ऊपर बेबाकी से अपनी राय रखने के लिए भी जानी जाती हैं। हाल ही में congress नेता Rahul Gandhi की लोकसभा से सदस्यता रद्द होने के बाद उन्होंने एक के बाद एक कई सारे ट्वीट किए जो कि इस समय पूरे इंटरनेट पर छाए हुए हैं। उन्होंने सत्ता पक्ष पर जमकर निशाना भी साधा है। हालांकि ऐसा करके वो खुद भी निशाने पर आ गई। तो ऑब्वियस सी बात है, देखिए उनको तो हर कोई मतलब, ट्विटर के ऊपर ट्रोल करता ही। गौरतलब है कि congress के पूर्व अध्यक्ष Rahul Gandhi को शुक्रवार को संसद के निचले सदन लोकसभा की सदस्यता रद्द होने पर swara bhaskar का गुस्सा फूट पड़ा। तो ऐसे में swara bhaskar ने ट्वीट किए कि वे लोग मतलब कि तथाकथित पप्पू से कितने डरे हुए हैं, ये सुनिश्चित करने के लिए कि कानून का घोर दुरुपयोग हो। Rahul Gandhi की बढ़ती लोकप्रियता, विश्वसनीयता और कद पर अंकुश लगाया गया है और 2024 लोकसभा के लिए स्पष्ट मजबूत रणनीति की आ, मतलब कि Rahul Gandhi अब चुनाव नहीं लड़ सकते। मेरा अनुमान है कि Rahul Gandhi इससे और ऊंचे कद से बाहर आएंगे। ये उनका पहला ट्वीट था। swara bhaskar ने अगला ट्वीट किया, एक वक्त में ऐसी खबरें इंटरनेशनल अखबारों में रूस, तुर्की आदि के बारे में पढ़ने को मिलती थी। आज भारत इन्हीं देशों में शामिल हो गया है जहां लोकतांत्रिक तरीके से चुनी गई सरकार और उनकी सरकारी व्यवस्था खुद लोकतंत्र बर्बाद कर रही है।
वहीं उन्होंने एक और ट्वीट किया। इस ट्वीट के साथ उन्होंने एक वीडियो भी शेयर करते हुए लिखा जिसमें कि साध्वी प्रज्ञा दिखाई पड़ती हैं। इसमें swara bhaskar जी ने लिखा कि इनकी लोकसभा की सदस्यता बरकरार है, अच्छे दिनों में आतंक आरोपियों को आगजनी और हिंसा भड़काने की पूरी छूट है। वाह री न्यायतंत्र, सच कहा है नंग बड़े परमेश्वर से। हालांकि आपको बता दूं कि साध्वी प्रज्ञा अभी भी एक्यूज्ड है, उनको अभी तक कोई सज़ा इस मामले में नहीं मिली है। तो ऐसे में swara bhaskar का ये बातें कहना कहीं ना कहीं उन्हीं का एक विरोधाभास भी दिखाता है कि उनको कितनी कुंठा है। लेकिन यहाँ पर बात सिर्फ और सिर्फ swara bhaskar की नहीं हो रही है, और भी कई सारे ऐसे Left Liberal गिरोह के लोग हैं जो कि इस समय Rahul Gandhi को इस सदस्यता छिन जाने से इनको काफ़ी ज़्यादा दुख पहुंचा है। उनके बारे में ही बात कर लेते हैं। सबसे पहले तो अरफा खानुम शेरवानी ने ट्वीट किया कि terror accused Pragya Singh Thakur is a member of parliament while Rahul Gandhi has been disqualified as a parliamentarian, I rest my case here. Arfa Khanum Sherwani ने भी यहाँ पर प्रज्ञा ठाकुर जी का ही रेफरेंस लेकर बात करी। इसके अलावा राणा अयूब ने ट्वीट करते हुए लिखा कि world's greatest democracy while hosting the G twenty summit as the mother of democracy. और इन्होंने जो आर्टिकल शेयर किया है वो भी न्यूयॉर्क टाइम्स का किया है। भाई बड़े पत्रकार हैं तो बड़े एजेंसी का ही इन्होंने ट्वीट भी किया है। वाह क्या बताएं इनके बारे में। प्रकाश राज जो कि अक्सर modi जी के खिलाफ बोलते हुए जाने जाते हैं, इन्होंने लिखा कि dear citizen, shame on such politics, this vulgar and regressive attitude of entire political science will cost us more if we remain silent, time to speak up for the country. इनके मतलब ये सभी लोग जो बातें कर रहे हैं उसके बारे में एक बात और करेंगे। साइमा जी, जब सब लोग बोल रहे हैं तो साइमा जी कैसे पीछे रह सकती थी। इन्होंने पहले ट्वीट में लिखा कि उसने कहा डरो मत, मगर वो डर गए। इसके एक और ट्वीट में उन्होंने अपने हाथ को दिखाया है Rahul Gandhi के साथ कि भैया हम आपके साथ हैं। हालांकि यहाँ पर इन सभी लोगों ने अपनी बातें ट्वीट के जरिए रखी ज़रूर हैं, लेकिन आपको समझना इस बात को चाहिए कि जो बातें इन्होंने कही वो एक ऐसे व्यक्ति के बारे में कह रहे हैं जिसको कि कोर्ट ने दोषी ठहराया है। अब या तो आपको आपके देश की न्यायपालिका के ऊपर ही भरोसा नहीं है या फिर कुछ और बात है। इसको लेकर ट्विटर के ऊपर लोगों ने इन लोगों को निशाने पर भी लिया है और जाहिर सी बात है लोग क्यों नहीं लेंगे निशाने पर। लोग तो आज की डेट में सोशल मीडिया पर सेलिब्रिटीज़ बैठे हुए हैं तो फिर ये लोग भी तो आम लोग ही हैं। ऐसे में सबसे पहले हम बात करें swara bhaskar के इस ट्वीट की बात करते हैं जिसमें कि उन्होंने Rahul Gandhi का जिक्र किया है। यहाँ पर आप देखिए, सबसे पहले लाल ने लिखा कि dear Swara, please elaborate misuse of law. Rahul Gandhi disqualified from parliament by his own supported rule, the ordinance he tore down during UPA. दस साल पहले जो उन्होंने अध्यादेश फाड़ा था जिसको कि डॉक्टर मनमोहन सिंह की सरकार लेकर आई थी, उस अध्यादेश को लाया ही इसलिए गया था कि इस प्रकार की सजा से बचा जा सके। लेकिन Rahul Gandhi ने उस समय इसको सही ठहराया था। अगर उन्होंने उसी चीज़ को सही ठहराया था तो ये जो Rahul Gandhi के शुभचिंतक इस समय इतना ज़्यादा रो रहे हैं सोशल मीडिया के ऊपर, क्या इन लोगों को ये बात समझ में नहीं आ रही? क्या इन लोगों को इस बात का इल्म नहीं है कि Rahul Gandhi खुद इस चीज़ का सपोर्ट करते थे? और अगर ये आप सपोर्ट नहीं कर रहे हो तो कहीं ना कहीं आप न्यायपालिका के ऊपर अपना भरोसा नहीं दिखा रहे हो। रूपा मूर्ति जी लिखती हैं, back in 2013 the Supreme Court ruled the law makers including MPs would immediately lose their membership. ये उन्होंने वही बात बताई है जो कि मैंने अभी आपको बताई है। अ, इन्होंने क्या लिखा है सिंह साहब ने, using which article and law of the constitution did you declare this criminal innocent. अच्छा जी, ये वो हैं कौन, तारिक दिल्ली दंगों में जो आरोपित था उसको लेकर बात है। इन्होंने लिखा है कि भैया power that they have misused law और face consequences, prove it Swara, prove it. मतलब कि आप जिस नियम को बोल रहे हैं कि इन्होंने मिसयूज किया है, आप उसको प्रूव करिए कि इन्होंने ये किया है। कुछ और ट्वीट्स की तरफ भी देखें तो ये अरफा खानुम शेरवानी ने ट्वीट किया था जिसमें कि इन्होंने प्रज्ञा सिंह ठाकुर का नाम लेकर बताया था कि भैया इनको अभी तक पार्लियामेंट की मेंबरशिप इनकी नहीं गई है। अभय ने इसके ऊपर लिखा कि एक्यूज्ड एंड कन्विक्टेड में फ़र्क नहीं मालूम आपको, आ, पाक पाक रमज़ान में क्यों इस तरह के ट्वीट कर रही हो कि लोग आपकी मानसिक स्थिति पर सवाल खड़ा करें। दरअसल कन्विक्टेड मतलब होता है कि हाँ इसका आरोप सिद्ध हो चुका है, और एक्यूज का मतलब होता है जिसके ऊपर आरोप लगे होते हैं। तन्मय यहाँ पर लिखते हैं कि Pragya Thakur and accused not convicted, Rahul Gandhi proven guilty and is convicted, I rest my case. Aman Verma लिखते हैं कि एक्यूज्ड और कन्विक्टेड में तो डिफरेंस पता नहीं है, दीदी आपके आई रेस्ट माय केस कहने में ही भलाई है, आपके जैसे लॉ लॉयर्स की वजह से ही एक्स एमपी राहुल जी को यह दिन देखना पड़ रहा है। बिल्कुल खुद नहीं फाड़ा था, अगर उस समय उनके शुभचिंतकों ने उनको शायद समझा दिया होता तो ठीक रहता। यहाँ पे अंजना लिखती हैं Pragya Thakur ji is an accused in that case, मतलब सभी लोग वही कह रहे हैं। जैसे कि नंदिनी ने भी लिखा कि हु के what case, you have no case, Pragya Thakur is an accused, Rahul Gandhi has been convicted. तो सभी लोग यहाँ पर यही बताना है कि भैया कन्विक्टेड हैं। अब प्रकाश राज को आप ले लीजिए, आरजे साइमा को ले लीजिए आप, अरफा खानुम शेरवानी को ले लीजिए आप, swara bhaskar या हमने बात करी अरफा खानुम शेरवानी की, इन सभी ने जिस प्रकार से अपना दुख व्यक्त किया है, कहीं ना कहीं इस दुख में आपको एक क्रोनोलॉजी देखने के लिए मिल जाएगी। यहाँ पर कोई भी इस बारे में बात नहीं कर रहा है कि उनको कन्विक्ट किया गया है, यहाँ पर हर कोई दूसरे को स्केपगोट बना रहा है कि देखो उसको भी तो कुछ नहीं हुआ, उसको भी तो कुछ नहीं हुआ। अरे भैया, बार बार किसी झूठ को बार बार सच बताने से वो झूठ सच नहीं हो जाता, झूठ झूठ ही रहता है। तो ऐसे में Rahul Gandhi ने जब खुद किसी अध्यादेश को लेकर अपना सपोर्ट दिखाया था कि भैया नहीं हमको ये पसंद नहीं है, तो ऑब्वियस सी बात है उनको खुद भी तो ये चीज़ पता होगी ना। लेकिन नहीं, Left Liberal गैंग को इस समय एक पूरा मुद्दा मिल गया है। अब देखते हैं इसको लेकर और क्या अपडेट निकल कर सामने आती है। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।